हाई एवरिवान आज हम लोग पढ़ेंगे दे लोटस रिटिन बाई तोरू दत इस पोयम में एक लव होता है और वो एक फ्लोरा के पास जाता है फ्लोरा वो है जो सारे फ्लावर्स की रानी है ठीक है तो ये लव फ्लोरा के पास गया और उससे बोलता है कि मुझे न एक ऐसा फ्लावर्स चाहिए जो सबके उपर रूल करता हो और वो किंग हो या फिर वो क्वीन हो ठीक है और लव बोलता है कि इस दुनिया में दो जो फ्लावर्स हैं वो बहुत ही जादा फेमस हैं वो दो फ्लावर्स कौन से हैं एक लिली और एक रोज पूरी दुनिया में सारे लोग रोज और लिली की बहुत जादा तारिफ करते हैं लेकिन इनसे भी उपर अगर कोई फूल हो ना अगर कोई फ्लावर हो जिसको क्वीन या फिर किंग का दर्जा दिया हो तो वो मुझे बताना क्यूंकि मुझे एक ऐसा ही फ्लावर चाहिए जो रोज है ना वो लिली की तरह नहीं हो सकता एकदम खड़ा और मजबूत और जो लिली है वो रोज की तरह नहीं हो सकता लवली दोनों ही जो flower है वो एक दूसरे की तरह नहीं हो सकते मतलब दोनों में ही कमी है कि जो rose है वो बहुत ही जादा lovely है तो वो lily नहीं हो सकता ठीक है और जो lily है वो बहुत ही जादा strong है और हर दम वो खड़ा रहता है ठीक है तो यहां लव कह रहा है कि दोनों में ही कमी है और इन दोनों में हमेशा लड़ाई होती रहती है कि मैं बेस्ट हूँ, मैं बेस्ट हूँ लेकिन इनके भी उपर कोई बेस्ट फ्लावर हो जिसे हम बेस्ट बोल सकें मुझे ऐसा फ्लावर चाहिए क्योंकि सभी फूलों के बीच में लडाई हो जाती है कि कौन सा बेस्ट है कुछ लोग रोस की तरफ हो जाते हैं तो कुछ लोग लिली की तरफ हो जाते हैं लेकिन मुझे ऐसा फ्लावर चाहिए जो रोस की तरह लवली हो और लिली की तरह एकदम स्ट्रॉंग हो अब यहाँ पर फ्लोरा बोलती है अच्छा ठीक है तुम मुझे बताओ कि तुमको कैसा कलर चाहिए तो लव रिप्लाई करता है और बोलता है कि मुझे ना रेड की तरह वो फ्लावर चाहिए फिर बोलता है नई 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 मुझे लिली की तरह वाइट चाहिए फिर लव बोलता है नई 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 आच्छा ठीक है मुझे ना दोनों कलर का चाहिए रेड भी हो और साथ में वाइट भी हो मतलब mixed हो तो फ्लोरा बोलती है ठीक है और वो क्या करती है एक lotus का flower love को देती है जिसमें red भी होता है और white color भी होता है और उसको सारे flowers के ऊपर रखा जाता है और उसको सारे flowers के ऊपर queen माना जाता है और वो बहुती जादा अच्छा होता है और pretty होता है सो यहीं पर यह चोटी सी poem फिनिश होती है I hope कि आपको यह poem अच्छी लगी होगी अगर आपको यह poem अच्छी लगी है तो like किजेगा subscribe किजेगा और share सरूर किजेगा thank you